जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं परीक्षा प्रणाली पे, ये एक ऐसा टॉपिक है कि बच्चा क्लास एलकेजी से लेके ग्रेजुएशन तक इतने सारे एग्जाम्स दिए हैं, लेकिन आज समस्या ये है कि हमें इसको शब्दों में कैसे लिखना है। प्रश्न यह है परीक्षा प्रणाली क्या होता है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो जानते तो हैं हम कि परीक्षा होता है, इससे हमें मार्क्स मिलते हैं, इससे हमें आगे कक्षा में प्रमोट किया जाता है, हम सब कुछ जानते हैं, लेकिन शब्दों में कैसे लिखना है आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि वास्तव में परीक्षा प्रणाली होती क्या है। तो आप सबको पता है कि परीक्षा क्या है। तो परीक्षा क्या है भैया? परीक्षा की उपलब्ध परीक्षा छात्रों की उपलब्धियों से संबंधित प्रमाणों को इकट्ठा करने की प्रक्रिया को परीक्षा कहा जाता है। ठीक है, इस, इस प्रक्रिया में क्या-क्या चीज़ें होती हैं? इस प्रक्रिया में परीक्षणों की रचना होती है, किस तरीके से परीक्षा करना है, मौखिक करना है, लिखित करना है, सब्जेक्टिव करना है, ऑब्जेक्टिव करना है, तो परीक्षणों की रचना होती है। प्रशासन, परीक्षाओं का संचालन करना और उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करना तथा छात्रों की उपलब्धि आदि सूचित करना शामिल होता है। ये सारी चीज़ें परीक्षा के अंदर होती हैं। ठीक है, किसी क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि अथवा योग्यता की जांच करने के लिए जो प्रक्रिया प्रयुक्त की जाती है उसे परीक्षा कहते हैं। ठीक है, तो अगर आपसे सवाल पूछता है कि परीक्षा प्रणाली क्या है, तो आप इसको बेहतरीन तरीके से लिखिए कि किसी क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि अथवा योग्यता की जांच करने के लिए जो प्रक्रिया प्रयुक्त होती है उसे परीक्षा कहते हैं। ठीक है, तो अब आइए देखते हैं परीक्षा की परिभाषा क्या होती है। कोठारी कमीशन के अनुसार मूल्यांकन अथवा परीक्षा एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो शिक्षा के संपूर्ण प्रणाली का एक अभिन्न अंग है तथा जिसकी शैक्षिक उद्देश्यों से घनिष्ठ संबंध है। किसकी? परीक्षा की। अब इससे क्या होता है, यह छात्र के पढ़ने की आदतों एवं अध्यापक के पढ़ाने की पद्धति पर गहरा प्रभाव डालता है तथा इस प्रकार यह न केवल शैक्षिक निष्पत्ति के मापने में अपितु इसके सुधार में भी सहायक होता है। ठीक है, तो परीक्षा से क्या चीज़ें होती है, जो भी शैक्षिक उद्देश्य है या फिर शैक्षिक पद्धति है, प्रणाली है, उसको आप माप सकते हैं और उसकी कमियों में सुधार कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे डेफिनेशन दिया गया परीक्षा की कोठारी कमीशन के अनुसार। अब आइए, वर्तमान में परीक्षा पद्धति के, के कितने प्रमुख पद्धति हैं? तो एक बाह्य परीक्षा, एक आंतरिक परीक्षा, एक्सटर्नल एग्जाम्स और इंटरनल एग्जाम्स। मैंने आपसे शुरू में कहा कि ये सारी चीज़ें हमें पता है, बस शब्दों में कैसे लिखना है इसका बस एक बार आइडिया हो जाए। तो एक्सटर्नल एग्जाम्स वह परीक्षा जिनका संचालन क्या होता है, बोर्ड तथा विश्वविद्यालय अपने स्तर पर करता है। आपके महाविद्यालय, आपके कॉलेज में जो एग्जाम होगा वो इंटरनल एग्जाम होगा, लेकिन बोर्ड एग्जाम्स अक्सर यूपी में हाई स्कूल का बोर्ड एग्जाम होते वक्त हम काफ़ी टेंशन में होते हैं इंटरमीडिएट के बोर्ड एग्जाम्स में, राइट। तो वो बोर्ड एग्जाम वो एक्सटर्नल एग्जाम्स होता है। तो बोर्ड एग्जाम, बाह्य परीक्षा, एक्सटर्नल एग्जाम्स क्या होता है, इन परीक्षाओं की व्यवस्था तथा संचालन शिक्षा बोर्ड तथा विश्वविद्यालय ही अपने स्तर पर करते हैं। जबकि आंतरिक परीक्षाएं क्या होती है, विद्यालयों के अध्यापकों द्वारा जैसे प्रवेश परीक्षा, साप्ताहिक टेस्ट, मासिक टेस्ट, तिमाही टेस्ट, तीन मासिक परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा तथा वार्षिक परीक्षाओं का योजना बनाना तथा उसे क्रियान्वित करना आंतरिक परीक्षा कहलाता है। समझ में आ गई बात। अब जैसे मान लीजिए क्लास एट्थ में जो एग्जाम्स होता है वो इंटरनल एग्जाम्स होता है, जो आप मंथली टेस्ट करते हैं वो इंटरनल आंतरिक परीक्षाएं होती हैं। तो ये क्या है, दो प्रमुख पद्धति है प्रचलन में। अब आइए बात करते हैं, एक ये जो पॉइंट है इसको मैं बिल्कुल बताऊंगा नहीं। अब परीक्षा से फ़ायदा क्या होता है, परीक्षा क्यों किया जाता है, परीक्षा क्या मददगार है, ये सारी चीज़ें ये आपको स्वयं लिखना है कि परीक्षा से क्या होता है। अध्यापक अपने तथा शिक्षक के शिक्षा के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहते हैं, मार्गदर्शन में सहयोगी होता है परीक्षा। इसमें बच्चों के भी ज्ञान का मूल्यांकन होता है और साथ ही साथ शिक्षक ने कितना पढ़ाया उसका भी मूल्यांकन होता है। छात्रों के वास्तविक मूल्यांकन के लिए आवश्यक है। परीक्षा के उद्देश्य का स्पष्टीकरण होता है। परीक्षा पास करने पर सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है। छात्रों की उन्नति प्रगति का आकलन होता है। छात्रवृत्ति प्रदान करने में सहायक होता है। विद्यालय तथा अध्यापकों की निपुणता की जांच होती है, कितने वो निपुण हैं अपने पढ़ाई को लेके, ठीक है। व्यक्तित्व की जांच होती है, पाठ्यक्रम में सुधार या बदलाव किया जा सकता है। तो ये समान है और एक समान मापदंड के लिए भी पाठ्यक्रम में सुधार बदलाव के लिए परीक्षा का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सामान्य बातें हैं, इसको आप अपने शब्दों में लिखिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा समझने की बात नहीं है। अब आइए हम चलेंगे अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, प्रमुख परीक्षा प्रणाली जो हमारे समाज में, हमारे देश में अपनाई जाती है, कौन-कौन सी होती है? जैसे वार्षिक परीक्षा, एनुअल एग्जाम्स, सेमेस्टर एग्जाम्स, वस्तुनिष्ठ परीक्षा, ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स। इसकी अवधारणा क्या है, इसकी विशेषता, इसके गुण और दोष। अच्छा, आप इनमें से किस एग्जाम्स के बारे में नहीं जानते? वार्षिक परीक्षाएं जो वर्ष के अंत में होती है, एक बार होती हैं। सेमेस्टर जो हर छः महीने पर होती हैं। वस्तुनिष्ठ जिसमें आपको लिखना नहीं रहता है, सही विकल्प का चुनाव करना होता है, तो ये परीक्षा होती हैं। तो इनके गुण और दोष क्या होंगे उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ एक प्रश्न ये है कि परीक्षण रचना के सामान्य सिद्धांत, मतलब जो टेस्ट है ना उसके प्रिंसिपल्स के, the general principles of test construction, आप जो टेस्ट आयोजन करेंगे उसके कुछ सामान्य सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों को भी हम अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, थोड़ा-थोड़ा रहेगा ना तो आपको ज़्यादा बोरिंग भी नहीं लगेगा और ऐसे देखते रहेंगे तो थोड़ा सा मे बी अभी इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपका मोटिवेशन कम होगा तो मेरा जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तो उसको देखने के बाद लगेगा चलो पढ़ते हैं। तो इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। देखा आपने परीक्षा क्या होती है, सारी चीज़ें तो पता ही है आपको परीक्षा प्रणाली के बारे में कि परीक्षा क्या होता है भैया, किसी क्षेत्र में उपलब्धि अथवा योग्यता की जाँच की प्रक्रिया होती है परीक्षा। इसकी परिभाषा आपने देख लिया, आपने देखा कि इसकी पद्धति दो है, एक्सटर्नल इंटरनल, ये सब पता है आपको। इसके लाभ क्या हैं तो स्वयं लिख सकते हैं। अब हम अगले वीडियो में देखते हैं कि जो प्रमुख परीक्षाएं प्रणाली होती है उसको आप अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। एक खास रिक्वेस्ट आपसे, नीचे टेलीग्राम में डिस्क्रिप्शन, सॉरी नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन करिए। और इंस्टाग्राम पे ये मेरी अकाउंट है, इसको फॉलो करिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड आइकन पे क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाले घंटी के आइकन को क्लिक करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। Bye bye.